अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक नई रेसिपी के साथ मैं आप सबको वेलकम कहती हूँ। आज की वीडियो भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है लास्ट वीडियोस की तरह, जिस तरह आपने उनको लाइक किया था, आई होप आप इस रेसिपी को भी बहुत ज़्यादा लाइक करेंगे। अब विंटर सीज़न स्टार्ट होने वाला है तो बच्चों और बड़ों को सबको एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो क्यों ना हम कोई ऐसी रेसिपी शेयर करें जो सबके लिए फ़ायदेमंद हो। स्पेशली बच्चों के लिए ये रेसिपी बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, तो आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। जिस तरह से विंटर स्टार्ट होने वाले हैं तो उसमें भी आप ये बना सकते हैं और पहले से भी आप ये बना कर रख सकते हैं। बच्चों को दीजिएगा, उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है, फुल ऑफ आयरन है, फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स है, तो आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। और आप इसको किस तरह से बनाएंगे, चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने खजूरें ले ली हैं और मेवे ले लिए हैं। जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करूँगी मैं सारे बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। इसमें हम यूज़ करेंगे Alsi के बीज, ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इनके आगे मैं आपको फ़ायदे बताती जाऊंगी। इसमें हम डालेंगे अखरोट, इसकी क्वांटिटी और मेजरमेंट आप अपने मुताबिक ले सकते हैं। जितने स्पून्स आप यूज़ करना चाहते हैं या जितना भी लेना चाहते हैं वो आप पर डिपेंड करता है। अब हम इसमें डालेंगे आलमंड्स, यानी कि बादाम ले लेंगे। इसके अलावा मैं इसमें यूज़ करूँगी kajoo। ये देखिए आप कितने फ़ायदेमंद चीज़ें हैं सारी बच्चों के लिए और बड़े भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे कोकोनट और ये डेसिकेटेड कोकोनट है। इसके अलावा मैं इसमें डालूँगी देसी घी और देसी घी में ही इसको आपने बनाना है, आपने दूसरा घी यूज़ नहीं करना। अब हमें चाहिए होगा एक फ्राई पैन और इसमें ऐड कर देंगे देसी घी। यहाँ पर मैं थोड़ा सा ज़्यादा देसी घी यूज़ कर रही हूँ, यानी कि वन टेबल स्पून मैंने भर के लिया था। आप चाहें तो आप कम भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें रोस्ट करना है सारे जितने भी ड्राई nuts हैं उनको, और इसके अलावा जब मैं इसको बनाऊंगी तो मैं ऑयल को रिमूव कर दूंगी, देसी घी निकाल दूंगी। तो आप भी अगर इस तरह करना चाहें या अगर आप कम ही डालना चाहते हैं तो कम डालिए। इसमें ऐड कर देंगे badam akhrot, इसके अलावा kajoo। अभी हमने इसमें Alsi के बीज ऐड नहीं करने क्योंकि वो बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं, तो हम उन्हें बाद में ऐड करेंगे, इनको रोस्ट कर लेंगे। ये तीनों हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। यकीन मानिए हड्डियों की मजबूती हो या दिमाग की ताकत के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। फ्लेम को हमने बिल्कुल लो रखना है और लो फ्लेम पर ही हमने इसको रोस्ट कर लेना है। इतना ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे कि इनका कलर चेंज हो जाए, और बस हल्की सी जब स्मेल आना स्टार्ट हो जाएगी तो समझिए कि ये रोस्ट हो चुके हैं। अच्छी तरह से गर्म हो जाएंगे तो इनको हम जब अब चॉपर में डालेंगे तो चॉप करना बहुत ईजी हो जाता है। आपको पता है कि kajoo हमारे लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें मैग्नीशियम है, ज़िंक है, इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन पाए जाते हैं। विटामिन बी सिक्स होता है, विटामिन के होता है, और badam और akhrot तो हमारी ज़हनी ताकत के लिए बहुत अच्छा है। जो बच्चे स्कूल जाने वाले होते हैं, कॉलेज या यूनिवर्सिटी, उनके लिए ये बहुत अच्छा है। उनको आप ये बना कर दे सकते हैं। बच्चों की पढ़ाइयाँ बहुत ज़्यादा मुश्किल होती जा रही हैं तो उनको ऐसी चीज़ें देनी चाहिए जो उनके लिए फ़ायदेमंद हो। Kajoo आंखों की ताकत के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए जैसे ही थोड़ा सा रोस्ट हुआ है तो हमने इसमें ऐड कर देने हैं Alsi के बीज।
ये इतने ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं कि आप इसकी अगर सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि इसके कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मिकदार में omega 3 होता है और fiber होता है और omega 3 हमारे लिए इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारी हार्ट के लिए और हमारी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए बहुत अच्छा है, स्किन के लिए बहुत अच्छा है। तो ये जो रेसिपी है ये ओनली not for kids है, ये आप ख़ुद भी बना सकते हैं, ख़ुद भी खा सकते हैं, स्पेशली लेडीज़ इसको ले सकती हैं और हड्डियों की मजबूती के लिए ये बहुत अच्छा है। तो देखिए ये अच्छी तरह से आ, मैंने रोस्ट कर लिया है इसको। अब हमने इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा करना है और इसे ऐड कर देना है चॉपर में। जैसे ही ये दो मिनट के लिए मैंने रखा था, ठंडा हो चुका था। अच्छा, आप देख सकते हैं कि इसमें जो ऑयल था एक्सेसिव वो मैंने निकाल दिया है, बस नॉर्मल सा ऑयल है और इसको इसमें ऐड करेंगे। इसके अलावा हमने जितने भी बाकी इंग्रेडिएंट्स हैं वो इसमें ही ऐड कर देने हैं, जैसे कि खजूर और मेवा। खजूर और मेवे के आपको फ़ायदे बहुत दफ़ा मैं बता चुकी हूँ, लेकिन एक दफ़ा से दोबारा बता देती हूँ कि आयरन की कमी और खून की कमी को बहुत जल्दी से दूर कर देता है। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है डेसिकेटेड कोकोनट। इसको हमने रोस्ट नहीं करना वरना सारा फ्लेवर ख़राब हो जाएगा, इसलिए इस टाइम पर आपने ऐड करना है। और ये बना रहे हैं हम बच्चों के लिए, तो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है न्यूटेला। ये आप पर डिपेंड करता है, लेकिन बच्चे अगर इस तरह की चीज़ खाते हैं तो उन्हें खाने में बहुत अच्छा लगता है, तो आप इसको ज़रूर ऐड कर लीजिएगा, एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा और उनको पता भी नहीं चलेगा कि क्या चीज़ है और किस तरह की हेल्दी चीज़ वो खा रहे हैं। ये देखिए मैंने इसको चॉप कर लिया है और अच्छी तरह से दो से तीन मिनट चलाएंगे तो ये बहुत अच्छे से चॉप हो जाएगा, क्योंकि हमने इसको रोस्ट किया हुआ था, सारे जितने भी nuts थे उसको। हमारा एक स्टिकी सा मिक्सचर रेडी हो चुका है, जिससे लड्डू जो हैं बहुत ज़बरदस्त से बन जाएंगे और बॉल्स हम बनाएंगे, लड्डू कह लीजिए या बॉल्स बना लीजिए और बच्चों को देंगे तो वो एक बॉल बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। आप उसके साथ एक गिलास दूध दीजिए तो ये बहुत ही ज़बरदस्त एक रिच मील है। और इसको इसी तरह से मिक्स करेंगे तो ये इजीली बाइंड होना स्टार्ट हो जाएगा। बस हमने इसको एक शेप दे देनी है, इसको बॉल्स की शेप दे देंगे, लड्डू की शेप दे देंगे तो ये हेल्दी आपकी एनर्जेटिक बाइट्स जो हैं ये रेडी हो जाएंगी। बच्चों को ये ज़रूर दिया कीजिए, इस तरह की चीज़ें बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। सर्दियों के मौसम के लिए ये बेहतरीन एक हेल्दी डाइट है, तो आप बच्चों को ये ज़रूर दीजिएगा। और बच्चों को अगर आप ये एक भी देते हैं तो उन्हें बहुत अच्छा लगेगा और इसका फ्लेवर उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि हमने इसमें न्यूटेला ऐड किया है। लेकिन अगर आप न्यूटेला ऐड नहीं करना चाहते और आप अपने लिए बनाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, इसमें हनी ऐड कर लेंगे, उससे भी ये बहुत ज़बरदस्त सी बाइट्स रेडी हो जाएंगी, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही न्यूट्रिशियस। तो आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और इन बॉल्स को आप बनाकर सेव कर सकते हैं।
ऑलमोस्ट आप इसको बनाकर तकरीबन एक महीने तक सेव कर सकते हैं। वैसे तो तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो ड्राई हैं, आप मंगा कर रख लीजिए और फटाफट से भी आप इनको बना सकते हैं। एक वीक के लिए भी बना सकते हैं और एक मंथ के लिए भी बना सकते हैं। और आपने सुबह नाश्ते में इसको बच्चों को देना है तो बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा उनके लिए। फुल मील है और उनकी जितनी भी ग़िज़ाई ज़रूरियात होती हैं वो सारी पूरी हो जाएंगी। आप चाहें तो इन्हें स्टोर कर लीजिए और एक बॉक्स में बंद कर लीजिए और फ्रिज में रख लीजिए या फिर फ्रिज से बाहर भी रख लेंगे तो बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होंगे, ये गारंटी है, क्योंकि कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट ऐसा नहीं डाला हमने जो ख़राब होने वाला हो। सर्दियों में हमें बहुत ज़्यादा इम्यूनिटी की ज़रूरत होती है और बहुत सारी बीमारियां सर्दियों में ज़्यादा अटैक करती हैं, तो उन सब से बचने के लिए बेहतर तरीका ये है कि जो हम नेचुरल चीज़ें हैं उनको अपनी लाइफ में शामिल करें, इस तरह की हेल्दी चीज़ों को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएं, ताकि एक तो हम बीमारियों से बचेंगे और हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बेहतरीन रहेगा, तो कोई भी बीमारी हम पर अटैक नहीं करेगी। सारे energy bites मैंने रेडी कर लिए हैं, तो आप भी इस तरह से रेडी कर लीजिए। और इसको थोड़ा सा और ज़्यादा टेम्पटिंग बनाने के लिए मैंने ऊपर kajoo लगाया है, तो आप भी इस तरह से लगा सकते हैं, बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप कर सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।